हेलो स्टूडेंट्स आज हम गैसियर स्टेट में लेक्चर मेंबर थर्टी शुरू करने जा रहे हैं आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है उस टॉपिक का नाम है डैविशन और रियल गैस्ट रॉम आईडियल बिहेवियर आज हम डैविशन पढ़ने जा रहे हैं कि आई होती है वो कैसे आईडियल बिहेवियर को फोलो नहीं करती है आईडियल बिहेवियर से डैविशन शो करती है लेकिन हमें यह पता नहीं कि आईडियल गैस कौन से होती है तो जो आईडियल गैस वो गैस होती है जो हर टमप्रेशर पर हर प्रेशर पर एनी टमप्रेशर एनी प्रेशर, एनि विल्युम जो ओल गैस स्लोग याइन करती है available च उख जो जो ऑल नियम को जो इपने गैस स्लोग पर तो कहला बत्चो जो जुख अपने फिर रियल गैसें च सहरा है ऐसी जो तोपिक मैं करवाने जा रहा हूं उसका नाम है deviation of real gas from ideal behavior आत्रश वहवार से वास्त्वी गैसों का विचलन पढ़ने जा रहे हैं बच्चों एक बार बता दू इस वाले टॉपिक के notes आपको कल मिलेंगे कल इसके notes में ओर जड़ा detail में elaborate करवांगा आज अपने इसको समयने जा रहे हैं सबसे पहले deviation शो करते हम सबसे पहला जो हम deviation पढ़ेंगे deviation from deviation from boils low boils low बचो simple सी बात है आपको पता है कि boils जो होता है वो भी एक ideal gas पर ही implement होता है और वो ideal gas के लिए आद्रश गैसों के लिए बना हुआ है लेकिन कैसे real gases कैसे वास्तवी gases boil low से विचलन दर्शाती है boil के नियम से विचलित हो जाती है उसका कहना नहीं मानती boil नियम का कैसे बात करते हैं सबसे पहले हमें पता हो है कि boil low क्या होता है आपको इस पता है कि according to boil low at constant at constant temperature and number of moles at constant temperature and number of moles क्या होता बच्चों number of moles जो pressure और volume का जो product है दाब और item का जो गुना होता है वो constant के इकवल होता है यानि नियतांक के बराबर होता है मतलब इनकी value नियत रहती है ये बात हम पर चुके हैं पहले ही जब हमने नियम पड़े थे जब हमने low पड़े थे gases low पड़े थे बच्चों मेरी बास समय नहीं बच्चों at constant temperature यानि नियत तापमान पर वे नियत संदरता पर किसी gas का नियत तापमान वे नियत संदरता पर उसका pressure और उसका volume का product उसके दाब और item का गुना नियतांक के बराबर होता है कॉंस्टेंट की इक्वल होता है हना यह बात हमें बॉयल भाइस ने बताई बॉयल साइंटिस ने बताई फोर आइडिल गैस इन दा केस ओफ आइडिल गैस वो सिरफ और सिरफ आइडिल गैस पर ही इंप्लीमेंट होता है फोर आइडिल गैस तो सिंपल सी बात है फिक्स अमाउंट ओफ गैस एड कॉंस्टेंट प्रेशर वोल्यूम प्रेशर का प्रड़क्ट जो होता है वो कॉंस्टेंट की इक्वल होता है मीन बॉयल लोग के एकोडिंग अगर हम ग्राफ प्लोट करें अगर हम बॉयल लोग के एकोडिंग पीवी जो वैल्यू सी कॉंस्टेंट होती है पीवी वर्सिस प्रेशर यानि दाब गुना आयतन बनाम दाब के मध्य ग्राफ बनाएं पीवी वर्सिस पी ग्राफ प्लोट करें तो हमें ग्राफ कैसा मिलेगा वो बात करने जा रहे हैं तो हमें डैवेशन पढ़ना है विचलन की बात करनी है सबसे पहले हम ग्राफ देखते हैं कि हमें ग्राफ क्या मिलता है तो अगर मैं ग्राफ ड्रो करूं बच्चों पीवी वर्सिस प्रेशर तो बच्चों आइडिया लगाओ उस ग्राफ कैसा मिलता है बच्चों वी नो Pero I somewhat we know that हम बोल लो की स्तडी कर रहे है और बोल लो सिर्फ और सिर्फ आइडियल गैश पर इंपलिमेंट होता है पर ही लागू होता है तो ओद रिख जैसे घैसे ओ js प्रेशरख को इंकृस करते हैं प्रेसर और ओल्यूम का जो प्रेऍसरोश और आइं तम का दिविश और फ एक straight line graph हमें मिलता है यानि दाब के अक्ष के दाब ये अक्ष के सवारांतर एक सीधी रेखा में हमें graph मिलता है ये graph मिलता है अगर हम PV वर्सिस P में बनाएं यानि दाब आइतन के गुना वेर दाब के मद्य अगर graph बनाएं तो हमें सीधी रेखा में graph मिलता है तो ये graph it mean हमें ग्राक कासा मिला? इट में 4 only Igel GANSes, 4 Igel GANSes and 4 BOLLO, बात एक ये है ना, कि इट में, straight line graph straight line graph straight line graph obtained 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 parallel to parallel to x-axis for ideal gas हम बात कर रहे हैं जो हमने पहले की बाते पड़ी हुई ना उसी बात को मैं क्या कर रहा हूँ बच्चों repeat कर रहा हूँ उसी बात को repeat कर रहे हैं अपने for ideal gas अगर मैं इसको हिंदी में define करूँ तो मैं कैसे define करूँगा कि simple सी बात है कि हमें graph कैसा मिलता है बच्चों हमें graph एकदम सीधी रेखा में मिलता है straight line मिलता है यानि इसका मतलब जब हम graph बनाते हैं तो x अक्ष के समानांतर x अक्ष के समानांतर हमें graph कैसा मिलता है graph सीधी रेखा में पराप्त होता है सीधी रेखा में परात होता है सिंपल सी बात किसके लिए आधरश कर से लिए आधरश गयांस के level' dar एक साइब को इसका नाम था अमें गेट यानि एक साइब्स ऐन्य एक साइब्स था उसने क्या किया उसने यह बात तो समझ लिए कि एडिल गैस के लिए अगर पी वी व्रसिस पी के between graphs को plot करें तो हमें straight line graph मिलता है बास सही है लेकिन amigate ने क्या किया अलग-अलग gases पर experiment किये उसने ना कुछ gases ली कौन कौन से gases ली उसने ना hydrogen gas ली उसने helium gas ली उसने neon gas ली उसने nitrogen gas भी ली और उसने CH4 यानी methane gas भी ली और carbon dioxide और carbon monoxide ये सारी अलग-अलग gases के दो सेट लिये नोने पहले hydrogen helium और neon का एक सेट अलग त्यार कर लिया और nitrogen CH4 CO2 CO इस सारी gases को उन पर experiment किये और तो उनके पास दो सेट मिलते हैं एक तो hydrogen helium neon का एक nitrogen methane और carbon dioxide और carbon monoxide का एक सेट मिलता है फिर उन्होंने धीरे धीरे इसको study करना शुरू किया तो क्या पाया कि इनका graph उन्होंने graph plot करने की कोशिश की कि PV वर्सिस PV वर्सिस P में अगर graph plot करें for hydrogen, for helium, for neon, for nitrogen, for methane, for carbon dioxide तो हमें graph कैसा मिलता है उसने ये कोशिश की तो उसने एक चीज पाया उसने experiment चेक किया तो experimentally क्या मिला experimentally क्या मिला उसने ये बात देखी जैसे उसने ये graph plot किया बच्चों तो graph कैसा मिला उसको यह देखो we know that कि हम pressure, volume product and pressure के मध्ध्य ग्राफ बनाते हैं versus graph draw करते हैं तो four ideal gas तो हमें graph कैसा मिलता है straight line मिलता है लेकिन जब उसने graph plot किया किसके लिए सबसे पहले first number set के लिए किसके लिए किसके लिए बच्चों hydrogen के लिए तो graph कैसा मिला hydrogen के लिए नियोन के लिए graph कैसा मिला ऐसे मिला hydrogen कैसे मिला ऐसे मिला फिर hydrogen के लिए इस तरीके से तो graph देखा तो उसने straight line से थोड़ा सा deviate हो रहा है यानि straight line तो मिलता है ideal gas के लिए इसका मतलब उसने एक बात देखिए कि real gases के लिए जो graph मिलता है वो थोड़ा deviate होता है क्या होता है deviate होता है which list पाया गया उस straight line से इसका मतलब इसका मतलब उसने एक निश्कर्स निकाला एक conclusion निकाला वो conclusion क्या निकाला उसको मैं लिखने जा रहा हूँ वो कहता है कि conclusion क्या निकाला सुने it mean it mean increase of pressure जैसे जैसे आप pressure को increase करते रहा हूँ P for pressure in case of in case of hydrogen in case of helium in case of neon अगर आप temperature then then increase PV then increase the value of PV PV continuously बल्द continuously ये value increase होती रहेगी and PV की value हमेशा क्या रहेगी बढ़ती रहेगी बढ़ती रहेगी बढ़ती रहेगी और एक बात और बोली and and PV value always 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 बच्चों को visible हो रहा नहीं वाला for hydrogen helium and neon neon greater than one सर ये greater than one का मतलब क्या हुआ हमें ये बात समझ में नहीं आई greater than one ये बात बोली अगर मैं इसको हिंदी में define करूँ तो मैं कैसे define करूँगा ताकि और clear हो जाईगे बात आपको एक एक वन वन लाइन में आपको एक बात clear करूँगा कि it means जैसे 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 दाब बढ़ाते हो दाब बढ़ाते हो यारी प्रेशर को increase कर रहे हो किसके किसके सापेक्ष हाइट्रोजन के and helium and nitrogen के केस में नाइट्रोजन के केस में तब पीवी का मान निरंतर बढ़ता जाता है एम इसका मान इसका मान किसका मान पीवी का मान हमेशा एक से अधिक्तम होता है और यह एक क्या है यह define करो हमें इस बात समझ में नहीं आई अधिक्तम होता है मतलब 1 कare actual में ideal ganses के लिए एक बात बोले जाती है जो ए बोरण की यह straight line graph मिलता है actual में ideal gans के लिए एक jet का मान होता है jet होता है jet का मतलब क्या होता है बताउँ गा це की valueänder क्या होती है एक होती है तो graph जो में मिल रहे है वह इसससे आपर मिल रहे है state line से उपर मिल दा तो इसकी value क्या होगी इसकी value जो है Z की value greater than 1 होगी for the hydrogen for the helium for the neon सर ये Z से हमें introduce कर वाईए कि Z है क्या चीज जिसके आप value बिता रहे हो कि 1 से जाना होगी actual में बच्चो Z का मतलब मैं तुम बिताने जा रहा हूँ actual में Z को क्या बोलते है Z का मतलब क्या होता है अराम से लिखेंगे Z का मतलब होता है compressibility हाना C O M P R E S compressibility factor compressibility factor यानि संपीडता गुनांक यानि जिसको अपने दाब भी है गुनांक भी बोलते हैं दाब मतलब प्रेशर compressibility factor बोलते हैं और compressibility compressibility जो factor होता है न बच्चों इसको अपने Z से denote करते हैं तो इसका मतलब अगर आप इसका मतलब यह होता है का चीज है actual में Z जो होता है Z ये ना किसी भी gas का जो real volume होता है किसी भी gas का real volume और उसका किसी भी कोई भी real gas का real volume और उसका ideal volume कोई भी gas उसका real volume और उसका जो ideal volume होता है यानि उसका वास्तविक आईतन और उसका आदरश आईतन का क्या होता है ratio होता है ये उसी ratio क्या बोलते हैं अपने उसी ratio को को अपने क्या बोलते हैं, उसी रेशो क्या बोलते हैं, इसका आदरश आईतन, इसका जो भी अनुपात होता है, उसको क्या बोलते हैं, अपने CF बोलते हैं, यानि compressibility factor बोलते हैं, और हमें पता है, कि compressibility जो factor होता है, वो हमेशा ideal gas के लिए उसकी value 1 आती है, और इसका comparison करके, compressibility factor एक से तुलना करके, हम बाकी gases का compressibility factor की study करते हैं, संपीड़ता गुनांक की क्या करते हैं, हम study करते हैं, यह देखा गया, यह पाया गया, for ideal gas, जैसे हमने graph draw किया, PV versus P, जैनि PV और P के मद्द जैसे graph बनाया, तो एक straight line मिली है, मैं सीधी रखा मिली, तब यह पाया गया, कि उसका compressibility factor जो है 1 है, जैनि उसका जो ratio है, ideal volume का और उसका real volume का वो एक पाया गया, मतलब सेम है, मतलब उसका ideal volume और real volume सेम है, दोनक value सेम है, इसका म plastic item, दोनों समान पाय जाते हैं, for ideal gains, मेरी बात सुन में आई, यह होता है, स्वमिप्रिता कुना, अब आगे वो define करता हूं, सुमिप्रिता कुना को, अगर इसको define करें, इसका formula लिखें तो Z is equal to V real, V real volume of real gas, जैनि volume of real, real volume of gas and ideal volume of gas, यह होता है, स्वमिप्रिता कुना, तो graph मे जो हम deviation आया, उसको हम Z से define करते हैं, जो भी विचलन आया, उसको हम Z से comparison करके, तुलना करके, हम बात करते हैं, Z की value अगर 1 है, तो वो ideal gas के लिए होती है, ideal gas के लिए, अगर Z की value अगर उपर नीचे हो रही है न, तो इसका मतलब वो real gas के लिए value आ रही है, वो value किसके लिए ह real volume और उसका ideal volume का क्या होता है बच्चों, ratio होता है, इस पूरी equation को अगर मैं, इस पूरी equation को उपर नीचे से P से P, P upon P से multiply कर दूँ तो क्या आता है, Z is equal to PV real and upon में PV ideal, हना, PV ideal, हमें पता है कि PV ideal gas के लिए value क्या होती है, PV that is is equal to nRT, nRT के बराबर होता है, अगर मैं इसको O define करूँ, तो Z बराबर क्या आजएगा बच्चों, P real, P real upon में क्या आजएगा, nRT, nRT, मतलब n की value fix है, r की value fix है, t की value 4 ideal gas fix है, तो इसका मतलब nRT, तो equal आ गया, किसके nRT तो ideal gas है, इसका मतलब 4 ideal gas के लिए, जो उसकी जो real, pressure of real, sorry, volume of, यहाँ volume आएगा बच्चों, real volume, किसके लिए, किसके लिए, ideal gas के लिए, वो equal होता है, किसके लिए, उसके ideal volume से, 4 ideal gas, उसका real volume, ideal volume के equal होता है, 4 ideal gas, आदरश गैंसों के लिए, उसका वास्तिक आईतन, उसके आदरश आईतन से बराबर होता है, लबच समान होता है, तो इसका मतलब हम इसको ऐसे भी लिख सकते है, V, उसका ideal volume upon, मतलब इसके हम ऐसे भी लिख सकते है, PV ideal upon PV ideal, अपने कट करेंगे, तो answer क्या आजाएगा बच्चों, 1 आजाएगा, तो एक बात हमारे सामने निकल के आगी, कि ideal gas की volume की value, real gas के volume के case में equal होती है, इसका मतलब इसका compressibility factor 1 होता है, यानि इसका संपीड़ता गुनांक इसका 1 होता है, अब हम देखते हैं hydrogen के case में, helium के case में, nitrogen के case में, इनका Z factor हमेशा एक से जादा आता है, हमेशा Z factor जो होता है, वो एक से जादा आता है, always Z factor 4, तो क्या लिखेंगे बच्चों, always हमेशा Z factor 4, hydrogen and helium and neon greater than 1, हमेशा क्या होगा बच्चों, greater than 1, मतलब हिंदी में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, hydrogen, helium, neon, gases के लिए, Z गुना, कामान, हमेशा एक से अधिक्तम आएगा, अधिक्तम आएगा, इसलिए, so, so, compressibility, जो इनकी compressibility होगी, इसी कारण इनकी compressibility, compressibility, जो होती है, वो काफी lower होती है बच्चों, मेरी बास समयाई, कि इनका compressibility जो होती है, वो बहुत ही कम होती है, in the case of hydrogen, in the case of helium, in the case of neon, in the case of, हना, क्या होती है, काफी low होती है, इसका मतलब जब प्रेशर बढ़ाते हो, तो no doubt, इसका PV की value बढ़ती है, लेकिन इसके compressibility factor की value, इसकी compressibility factor की value जो होती है, वो हमेशा क्या होती है, इसकी बना, sorry, compressibility की value, वो हमेशा कम आती है, जनि संपीडता कामान हमेशा धीरे-धीरे कम होता है, हना, इसलिए इसका Z factor जो है, एक से ज़्यादा सा लेकिन इन गैसों की compressibility कम होती है, इसका Z factor तो ज़्यादा है, लेकिन compressibility कर रहा हूँ अगर मैं उसके आइडल वोल्यूम को कम कर रहा हूं और मैं किसी को बड़े में से छोटे सी का भाग देता है तो आंसर क्या आता है उसका बड़ा आता है हाना वोल्यूम मैं रियल वोल्यूम के से आइडल वोल्यूम से डिवाइड कर रहा हूँ यानि वास्तविक आइटन को आदरश आइटन से भाग दे रहा हूँ आजरिश आयतन का मान कम होता जा रहा है कम होता जा रहा है लेकिन वास्तविक आयतन का मान क्या हो रहा है बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है तो Z Factor क्या हो रहा है बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है मेरी बास समझे नहीं बच्चो लेकिन लेकिन आप देखो कि इसका rial volume increase हो रहा है, इसका मतलब उसको compress करने में, उसको संपीडित करने पे, उसको दबाने में जोड ज़ynदा आ रहा है, इसका मतलब उसको संपीडन करना, उसको compress करना बड़ा मुश्किल काम है, इसलिए उसकी compressibility जो है, वो काफी low हो रही है बच्चों, तो कि उसका आयतन बढ़ रहा है, उसका volume बढ़ रहा है, मेरी बास समझ में ही, तो compressibility factor बढ़ने का मतलब यह है, कि उसकी compressibility कम हो रही है, जल् हमेशा हमेशा क्या होगा, greater than one होगा, always greater than one, और इनकी compressibility क्या होगी, इनकी संपीड़ेता बहुती नियूनतम होगी, low compressibility पाई जाती है, जब नोर्स पढ़ोंगे तो और बात तुम्हें clear हो जाएगी, आज मैंने तुम्हें समझाना है, जल्दी बोलो, शाबाश, तो अब बात आती है कि सर, इन gases का, हमें इन gases का liquification करना है, हमें इन gases से क्या करना है, आपको एक target दिया गया, कि क्या आप बताएं, कि hydrogen के case में, helium के case में, नियोन के case में, मुझे इन gases को liquify करना है, liquification करना है, यानि इन gases का मुझे द्रवी करन करना है, क्या करना है, द्रवी करन करना ह तो बच्चो बताओ, दरवी करंग का मतलभ क्या होता है, जब कि इसा volume increase हो रहा है, दरवी करंग का मतलभ क्या है, कि आपको इने को क्या करना होगा, इनको धीरे धीरे molecules जो बहुत दूर दूर जारे, क्योंकि इसका volume बढ़ रहा है ना बच्चो, पजिनकि रिए और जो उसके molecules है, वो बहुत दूर दूर जा रहे हैं, बहुत दूर दूर जा रहे हैं, एक्च्छल में हम practical जरह जो जनेंजेंے हैं, बहुत दूर जा रहे हैं, तो gas का character और बढ़ रहा है उसके अंदर हो, gases, मतलब बहुत ज़ाला उतन हो गा तब जाकर कि वो द्रव बना शुरू होंगे आपको बता है जू कि लिक्विड की जवे west होते हैं धुर्व की जो अनू कि तुलना में नू पैस पाश पाई जाते हैं तो मेरे बास सम्ज़धीन का लिक्विफश्षम मताओ इसी होगा या बड़ा difficult इस डिफिकल्ट टास्ट या इजी टास्ट जल्दी वोलो शाबाश इनका द्रवी करना असान काम है या बहुत बहुत कटिंग काम है शाबाश जल्दी बताओ फटावट अगर तुमने ये बात बता दी इसका मतलब तुम्हें ये बात समझ में आगी मैं लक्षर में चेक कर है मैं चेक कर रहा हूं सारे बच्चों को जल्दी बताओ फटा फट शबाश बच्चों बच्चों ने बहुत सही बता रहे हैं कि इसकी लिक्विफ क्रिशन में जोर आजेगा इसका लिक्विफ क्रिशन जो होता है बहुत ही डिफिकल्ट होता है फोर दा इन दा केस ऑफ हा अमेगेट ने क्या किया, अगर वो कहता है कि अगर आपको इनकी द्रवी करण करवाना है ना, अगर आपको इनका लिक्विश्टिशिंग करवाना है ना, तो आपको उसका टमप्रेट्र लो करना पड़ेगा, तब जाकर कि उसका तापमा निमन करना पड़ेगा, तब जाकर क कि उसका द्रवी करण होगा ये बात अमेगोट ने सुझाई ये एक्सपेरिमेंट हुए अमेगोट की कम्प्रीट होगे उसके बाद अमेगोट ने फिर क्या किया नाइट्रोजन पर किया फिर उसने CH-4 पर किया फिरち उसने CO-2 पर च्श करिमेंट किया फिर उसने कारबन मोगोग्षाइडे पर further किया और एक Bunny किया उसने त्यार किया उसने स्टी कि in gases की इस gases केश में क्या देखा वह इस gases केश में क्या वह तरफ फिर पलोट करता है बچों ग्राफ PV वर्सिस पी के क्या होगा? प्लोट होगा वही ग्राफ से फिर बनेगा बच्चों और फिर उसने क्या देखा? वो तुम बताने जा रहा हुँ ग्राफ वही मिलेगा, क्या मिलेगा? स्ट्रेट लाइन मिलेगा क्या में लेगा स्टेट लाइट लेकिन उसने नाइटरोजन केस में देखा वो कहता है कि जैसे जैसे आप प्रेशर को इनिशली फर्सली प्रथमत्या पहली बार जैसे आप प्रेशर को इंक्रीज करोंगे तो क्या होगा थोड़ी सी पीवी की वैल्यू डाउन आनी शुरू ह प्रेशर को नाना ने चुड़ा वंधिशली क्या हुआ पीवी की वैल्यू डाउन वा और हम गाल लेकिन जैसे आप रहूंगे नाव द्लकीर 6- puntos 2-S 4-5 बीभार हिनी इनिशली क्या हुआ पीवी की वैल्यू गरा यंद हुगियो बहान चर्कक्रीच से 2 state line को across कर दिया और ये graph हमें PV का अमान धिरे-धिरे बढ़ने लग रबिधा और graph हमें उपर की तरफ मिलने लगे हलें कि तो graph धिर-धिरे उपर की तरफ मिलने लगे इस तरीके से में graph मिलने शुरू हुए तो इसका मतलब तो तुम्हें बात सुने आLI कि initially pressure को increase करने पर PV की value decrease होती है पर थम्तर दाप की एमान बढ़ाने पर PV की एमान में कमी आती है फिर भी आपने pressure को continuously बढ़ा जारे रखा increase continuously करते रहे after sometimes वागया हुआ कि PV की value increase होने लग गई और it means अब गराफ जो है नीचे से उपर के तरह जाने लग गया तो इस तरीके से हमें गराफ मिलता है तो ये गराफ मिलता है हमें बच्चों बास में यह यल्री बोलो शाब बास तो ये मिला हमें CH4 के case में ये मिला हमें ये मिला हमें N2 के case में यह मिला हमें carbon dioxide के case में इसी तरीके से carbon monoxide के case में मिल जाएगा अपने को तो क्या हुआ when increase then firstly increase pressure then PV firstly decrease परसमता है क्या हुआ decrease रहने शुरू हो गया decrease and reach and reach minimum मतलब वो minimum value तक पहुँच गी PV की value minimum तक पहुँच गी फिर after minimum then after minimum जब वो minimum तक पहुँच गी है then after minimum after minimum increase pressure हम बड़े ढीट लोग हैं हम मानते नहीं pressure को increase करते रहे करते रहे करते रहे then PV then PV value is increase वो value increase होनी start हो गई कि जब हमने क्या किया अगर मैं हिंदी में लिखूं तो जब हम दाब बढ़ाते हैं दाब बढ़ाते हैं तो क्या होता बच्चों दाब बढ़ाते हैं तो तो PV का मान में PV के मान में कमी आती है कमी आती है कमी आती ठीक है तो कमी आने के बाद कमी आने के बाद हम दाब को निरंतर बढ़ाते रहते हैं निरंतर बढ़ाते रहते हैं तब कुछ समय बाद कुछ समय बाद दाब बढ़ाने पर दाब बढ़ाने पर PV के मान में विर्दी होती है ग्राफ के अंदर बात करें विर्दी होती है बचों मेरी बात समझ में आई तो इस तो यह केसे होता है अगर मैं बात करूँ तो अगर मैं इसकी Z Factor की Study करूँ Z Factor की Study करूँ इन दाखी केस हो Candice हो तो यहां 2 case बन रहे हैं बचों 2 case क्या बन रहे हैं वो लिखने जा रहा हूं 2 case क्या बन रहे हैं जब pressure higher हो जब pressure higher हो अधिक्तम दाब पर अधिक्तम दाब यानी higher pressure एक है सबसे lowest pressure यानी निमंतम दाब दो परसिति आगी न बच्चो निमंतम दाब आपके सामने दो परसिति आगी न बच्चो यह यहाँ पर प्रेशर क्या था लो था, देरे देरे प्रेशर को इंक्रीज कर रहा हूँ, यहाँ प्रेशर लो है यहां low pressure है, यहां पर high pressure है at low pressure पर condition क्या थी high pressure पर condition क्या थी उच्छ दाब और निमन दाब पर condition है मैं क्या कर रहा हूं परसितियों को देख रहा हूं condition की study कर रहा हूं मैंने देखा कि low pressure पर граф नीचे आ रहा है higher pressure पर ग्राफ उपर जा रहा है तो हम तो हमें Z factor दो तुरिके के मिलेंगे at low pressure at high pressure तो at low pressure and at high pressure तो हमें क्या का condition मिलती है किसी को अगर समझ्झ में आया तो मुझे बताओ कमें सक्षन के अंदर मिसें मैं बताने जा रहा हूं अच्छो आपको तो मुझे एक बाह बताओ कि Z की value क्या होगी यहां पर और at higher pressure case पे और Z की value lower case पे lower pressure के case में क्या होगी निमनतम दाप के case में क्या होगी और उसमें क्या होगी जल्दी बताओ higher pressure के case में greater than 1 होगी या lower या less than 1 होगी एक से Z का मान ज़ादा होगा उच्छतम दाप पर या एक से कम होगा जल्दी बताओ फटावड शाबाश जल्दी जल्दी बोलो बच्चों शाबाश बिल्कुल सही बात बच्चे बोल रहे हैं बच्चों सिंपल सी बात है हायर प्रेशर पर जैड का मान जो होगा वो एक से जादा ओगा graph उपर तर जा रहा है compressibility factor जो है उसकी value एक से जादा हो रही यहाँ पर compressibility factor की value एक होती graph उपर जाज़ा हायर प्रेशर पर हमें एक से जादा मिले गई तो बात लिख दी हमने at low pressure less than 1 होगी इसकी value एक से कम होगी तो यह होती है compressibility क्या होगी, यहां पर z factor की value जदा है, compressibility क्या होगी यहां पर, compressibility मतलब संपीडता का मान बहुत कम होगा यहां पर, यानि काफी कम होगी, इसको संपीडित करना बहुत ही मुश्किल काम होगा, अगर मैं यहां बात करूँ, तो यहां पर इसका compressibility आप higher तरिके से आप कर सकते हैं, बड़ी असानी से आप कर सकते हैं, बड़ी अधिक्तम होती है, संपीडिता अधिक्तम होती है, अगर मैं बात करूँ, liquification factor की बात करूँ, ध्रवी करन के मान की बात करूँ, तो असानी से द्रवी करन किसका होगा, higher pressure पे होगा या low pressure पे होगा निमंतम दाप पे होगा या अधिक्तम दाप पे होगा जल्दी बोलो शाब बच बचो जिसको आप compressory नहीं कर सकते, molecule को आप पास पास निला सकते, molecule ने बनते नहीं है, तो आप उसका द्रवी करन कैसे कर दोंगे सबसे difficult task इस case में होगा जब उसके Z की value greater than 1 होती है, सबसे difficult होता है, यहाँ पर सबसे कठिन कार होता है इसका द्रवी करन करना, और यहाँ सबसे easy, सबसे easy task है जहाँ पर Z का मान एक से कम है मतलब compressibility factor की value एक से कम है मतलब आप उसको असानी से compress कर सकते हैं, उसके volume को कम कर सकते हैं, जब उसके volume को कम कर सकते हो, तो इसका मतलब उसका liquification उसका द्रवी करन भी असानी से कर सकते हो, यह सारी study Amagate ने की, Amagate भाई साम ने की इसको बोलते हैं, deviation यह देखो, यह ideal गैंस से डैविट तो हो रहे हैं, यह देखो बच्चों एक से ज़्यादा, एक से कम ideal गैंस के लिए क्या value होती है, सब पीटेता गुनाएं की, Z is equal to 1 तो मतलब यह ideal behavior से डैविट शो कर रहे हैं, कोई positive शो कर रहे हैं, कोई negative शो कर रहे है, तो यही तो division है, ही आद्रश वहवार का विचलन है बच्चों, अगर हम अभे गॉट ने क्या देखा, यह तो हमने दाप के बारे में देखा, यह तो हमने क्या देखा, बच्चों pressure के बारे में देखा, आगे उसने study की आगे temperature की study की what is fact of temperature की दापमान का क्या परभाव पड़ता है ये अमेगोट ने ये बात देखी यानि अमेगोट पता नी कौन scientist है ये अमेगोट हमें परिशाग कर दिया ना बच्चों को बच्चों को अमेगोट ने क्या देखा कि अमेगोट ने सिर्फ और सि इस तरी की उसने ये बात देखी की टम்低शर सटरी की तो टंपरेचर का क्या सकट पड़ता है यूज एक इफटकर की सटरी की तो इसने क्या देखा हमें पता है कि जय अगर पीवी वर्सिस ग्राफ देखें तो अगर ग्राफ two करें In the case for nitrogen, अगर मैं graph बनाऊं, तो क्या बन के आता है, graph ऐसे बन के आता है, simple सी बात है बच्चो, graph कैसा बन के आता है, nitrogen की case में, और मैं क्या कर रहा हूँ, temperature को increase करता जा रहा हूँ, तो यह देखो, graph कैसा बना था अपना, graph बना था ऐसे, अपना graph कैसे मिलता है, अपने को, curve मिलता है, बच्चो जादा नीचे आ गया, अगरा, graph कैसा मिलता है, अपने को, curve मिलता है, यह ऐसे कर रहा हूँ, मैं बताऊंगो, ऐसे करण के है, देखो बच्चो, अब क्या हुआ कि, यह जैसे आसे आपने temperature की study की, को बढ़ाता गया, तो आप एक बात कर रहे है, कि ये जो graph है ना ये जो graph है इसका जो curve है curve यानि इसका वक्र वो देदर क्या वराख खतम हो रहा है इसका dip पार डिप जिसको बोलते है डिप यानि इसकी गहराई खतम हो रही है और graph हमें lastly क्या मिलता है हमें straight line graph मिल जाता है state line यानि सीधी रेखा में graph मिलता है अगर आप temperature को बढ़ाते जाते हूं इसका मतलब ये है कि इसका compressibility factor जो है न वो जैट के बराबर वन आ जाएगा मतलब इस case में ये ideal की तरह behave करना start कर देगा इसका मतलब temperature बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ इसका मतलब ideal behavior की तरफ बढ़ते जाओ जैसे आप temperature बढ़ाऊंगे तो वो ideal behavior की स्टार्ट कर देता है बच्चों आईडियल बिहेवियर की तरह है यानि आदरश व्यवार की तरफ वो बढ़ना शुरू जाता है temperature और increase कर दो तो इसका मतलब वो आईडियल बिहेव की तरह है बढ़ना शुरू कर देगा तो एक ऐसा condition आएगा एक ऐसा point आएगा एक ऐसा point of temperature ऐसा point of temperature जहां पर ये आईडियल ये nitrogen gas आईडियल बिहेव करना स्टार्ट कर देती है ऐसा तापमान का वह बिंदू जिस पर वो आदरश वहवार करना शुरू कर देती है उसका compressibility factor की value 1 हो जाती है उसका ratio जो है उसके real volume का ratio उसका real volume उसका ideal volume equal हो जाता है ratio 1 हो जाता है उसका compressibility factor उसका 1 हो जाता है संपीड़ता गुनांक उसका एक हो जाता है तापमान बढ़ाने पर देखो इसका जो करव वह टूट रहा है मतलब इसका pressure जो है इसका जो ratio है वो volume का बराबर हो रहा है इसका मतलब वो point of temperature जहां पर nitrogen gas ideal behave करना शुरू कर देती है मतलब boil लोको OB करना शुरू कर देती है जैनि boil के नियम की अनुपालना करना शुरू कर देती है और ऐसे तापमान के बिंदू को क्या कहते है इसको boil temperature के नाम से जाना गया और इसको boil temperature आता है एक्जाम के इंदर question की what is boil temperature define it परिभासिच कीजिए तुम क्या बोलोंगे वो point of temperature any gas behave like a ideal behavior the point of temperature and always boil low it is known as boil temperature ऐसा गयास जो ऐसी गयास तुमान के साथ साथ आधर्ष वहवार बढ़ाने के साथ साथ it is back to temperature increase बढ़ाने के साथ साथ क्या होता वच्चोड तापमान बढ़ाने के साथ साथ वह आधर्ष वहवार की तरफ बढ़ने लगती है और तापमान का वह बिंदू, जिस पर वह आदरश गैस की तरह वहवार करना शुरू कर देती है, यानि उसकी compressibility factor की value 1 हो जाती है, इसका मतलब वह boil temperature कहलाता है, boil तापमान कहलाता है, और तुम उसमें एक graph ये वाल अप्लोड कर देना, तुम्हारा date number का question पूरा हो गया, तु boil temperature को TB से denote किया जाता है, तो I hope आपको boil temperature की definition समझ में आगी होगी, आप मुझे ये लिख कर कि अभी group में या अपने WhatsApp chat की अंदर send करोंगे, कि what is boil temperature, मैंने बहुत बड़े दिक ही define कर दिया, तो temperature का factor समझ में आबच्चो, temperature बढ़ाने पर, वो ideal gas की तरह, ideal behavior की तरह, behave करना ये हमने बात की, आज हमने एक फड़ा वो समझा, ये बातें सारी हमें किस ने समझाई, अमें got ने समझाई, मतलब temperature आप जैसे ऐसे बढ़ाते ही जाओंगे, वैसे वैसे उसका curve, यानि उसकी deepness, उसका curve, देरी-देरे कम अना शुरू हो जाएगा, यानि उसका curve, बच्चो आज का lecture आपको समझ में आया होगा, इस सारे lecture के with notes, Hindi, Medium, English, Medium, कल आपको elaborate करने वाला हूँ, सारे बच्चे मुझे मुझे मिलेंगे कल class के अंदर, तो आपको एक-एक line clear करूँगा, और notes आज आपने नहीं बनाने, आपने सिर्फ और सिर्फ समझना है, कल notes बनाना है, बैटक और जल्दी तुम बता दूँ हो बच्चों, बाई बच्चों, थैंक यू